दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। कल का जो सेशन हम देख चुके थे उसमें हमने देखा था सरकारी पत्र, अर्ध सरकारी पत्र और टिप्पणी वाली चीज़ें, ठीक है, जो आपके सिलेबस में दे रखा है ukssc ने। आज हम कोशिश करेंगे कि पत्र लेखन वाला सेक्शन कंप्लीट हो जाए और हो, मतलब आपका वहाँ से कोई क्वेश्चन गलत ना हो, ठीक। आप उसको रिवाइज कर लेना, देख लेना एक बार कैसे क्या करना है। एक नंबर के क्वेश्चन में उससे ज़्यादा पूछेगा भी नहीं वो, ठीक है। आप लोग उसको रिवाइज करना। अब देखिए जो आपका अगला चीज़ उसने सिलेबस में दे रखी है उसका नाम है प्रारूपण। क्या है? प्रारूपण। उसने जो दे रखा है प्रारूपण। अब ये क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। इसको इंग्लिश में ड्राफ्टिंग कहते हैं, ठीक है, ड्राफ्टिंग। देखिए अब आपको ये चीज़ समझने की प्रारूपण होता क्या है। जब हम कल देखिए टिप्पणी वाला जब मैंने आपको सेशन समझाया था, मैंने क्या कहा था कि बाहर से कोई लेटर आता है उसको आवृत्ति बोलते हैं, उस पर क्या चीज़ होनी चाहिए, कैसे उस पर काम किया जाएगा, क्या नियम है, क्या उपनियम है, अलग-अलग स्तर पे उस पर क्या होती है चर्चा होती है, विचार विमर्श होता है, और फाइनली जब उसका कंक्लूजन निकल जाता है कि इस पर क्या कार्रवाई हो, उसके बाद उसको क्या हो जाता है, उसका आंसर दिया जाएगा ना। जो बाहर से लेटर आ रहा है, उस, उस लेटर आया हुआ है, पत्र आया है, उसका आपको रिप्लाई करना है। वो जो रिप्लाई करने की जो प्रोसेस होती है, जो जिस चीज़ को आप रिप्लाई में भेजोगे उसी को क्या बोलते हैं, प्रारूपण बोलते हैं, या उसको क्या बोलते हैं, ड्राफ्टिंग बोलते हैं। देखिए इसके कुछ और नाम भी हैं, जैसे इसको मसौदा बोलते हैं, आलेखन बोलते हैं, प्रारूपण कहते हैं, प्रालेखन कहते हैं, ठीक है। ये प्रारूपण क्या क्या कहलाता है, एक तो मसौदा, इसको आलेखन भी बोलते हैं, आलेखन, और इसको क्या बोलते हैं, प्रालेखन। ये सब इसी के नाम है, ठीक है। अगर आपसे पूछता है कि प्रारूपण को अन्य किस नाम से जाना जाता है, आप या तो उसको मसौदा या आलेखन या प्रालेखन, ये सब चीज़ें किसके नाम से जानते हैं, ये प्रारूपण का ही हिस्सा है, ठीक। अब देखिए सबसे पहले क्या है, अब एक तो इसकी डेफिनेशन है। डेफिनेशन आप किसको मतलब प्रारूपण कहोगे, क्या मसौदा या ड्राफ्टिंग क्या है, इसको आपको समझना होगा, ठीक है। देखिए अब होता है क्या कि कार्यालय में जब कोई बाहर से पत्र आया होता है, उस पत्र पे कार्यवाही होने के बाद कार्यालय की ओर से जो उस पत्र का उत्तर दिया जाता है, यानी बाहर से आए हुए पत्र का विभिन्न स्तर पे चर्चा विचार विमर्श होने के बाद जो उसका आंसर दिया जाता है, उस आंसर को ही क्या बोला जाता है, प्रारूपण या आलेखन या ड्राफ्ट बोला जाता है, ठीक है, ड्राफ्टिंग बोला जाता है। अभी कैसे होता है, सबसे पहले आपको एक प्रैक्टिकल समझाता हूँ। प्रैक्टिकल समझने के बाद आपका एग्जाम में क्वेश्चन गलत नहीं होगा, क्योंकि आपको एक कहानी की तरह सुनना है, एक इमेज बनानी है अपने दिमाग में, ठीक है। उस इमेज के तहत चलना है, एक नंबर का क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। देखो होता क्या है, सबसे पहले माना किसी ए कहीं का कोई जिलाधिकारी है, उस जिलाधिकारी का नाम ए है, ठीक है। ए जिलाधिकारी ने क्या किया, कोई पत्र भेजा। किसको भेजा पत्र? वो शासन स्तर पे या जहां से उसको उस जहां से उस मैटर संबंधित होगा उस जगह पे उसको क्या भेजता है, ए जिलाधिकारी पत्र भेजता है, ठीक है, यानी लेटर भेजता है। एल लिख दिया मैंने। इस लेटर को क्या बोलते हैं, आवती बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आवती।
और ये उस शासन में पहुंचने के बाद विचाराधीन पत्र बन जाता है, क्योंकि हमने इस पर विचार करना है। जब ये आएगा, इस पे आने के बाद क्या होता है, मैंने कहा था कि कार्यवाही होगी, नियम उपनियम जो सहायक होंगे, जो उच्चाधिकारी होंगे, हर कोई इस पे क्या करेगा, अपनी मतलब उस अपने स्तर से जो भी उसका काम होगा सब चीज़ देखने के बाद इसका क्या किया जाएगा, एक मसौदा टाइप का तैयार किया जाएगा। मतलब इसमें क्या हो रही है, इस टाइम पे यहाँ आने के बाद नोटिंग यानी टिप्पणी की प्रोसेस चल रही है यहाँ पे, ठीक है, टिप्पणी यानी नोटिंग की प्रोसेस चल रही है। इस पत्र पे विचार विमर्श हो रहा है गहन। जब ये टिप्पणी की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है, उस टिप्पणी के आधार पर जब ये पता चल जाता है कि इसका अब जो है हमने क्या आंसर देना है, क्या रिप्लाई जाएगा, कैसे बनेगा, वो जो बनता है इस टिप्पणी की प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद जो आप नया एक लेटर जारी करोगे उसके लिए जिसके आया है यानी जिलाधिकारी ए के लिए जो आप भेजोगे, जब ये टिप्पणी की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है, वही चीज़ आपकी क्या कहलाती है, आलेखन या प्रारूपण, ठीक है। प्रारूपण का सीधा सीधा मतलब है आए हुए पत्र यानी आवती का जो वापस आप कार्यालय की ओर से उत्तर दे रहे हैं वही क्या है, प्रारूपण। और ये उत्तर किस बेस पे होगा, इसी टिप्पणी की बेस पे। टिप्पणी में लिखा होगा कि ऐसा ऐसा होना चाहिए और इसी आलेखन में इस टिप्पणी की बात का उल्लेख किया जाएगा, इस नियम के तहत ऐसा ऐसा है, ये चीज़ होगी, ये नहीं होगी। उसके आधार पर जो हम भेजते हैं यानी कार्यालय का उत्तर सीधे सीधे बाहर से हुई आवती या बाहर से आई हुई पत्र पर कार्यालय के द्वारा जो उत्तर दिया जाता है उसको क्या बोलते हैं, प्रा-, प्रालेखन या मतलब प्रारूपण या आलेखन, ठीक है। ये तो आपका क्या हो गया, आलेखन, एक प्रैक्टिकली आप समझ रहे हैं। अब देखिए ये क्या होता है, टिप्पणी का लास्ट सोपान यानी टिप्पणी का अंतिम सोपान अगर क्या होता है पूछेगा तो आपसे वो होता है आलेखन, ठीक है, यानी प्रारूपण जिसको आप कहते हैं, यही प्रारूपण। ये प्रारूपण क्या है, टिप्पणी का अंतिम सोपान। टिप्पणी हो चुकी है, कंप्लीट हो चुका है, पत्र को पता चल गया कि क्या हमने आंसर देना है, उसी टिप्पणी के आधार पे आप इसका जवाब लिखोगे जिलाधिकारी ए को, ठीक है। यही क्या है, आलेखन और प्रारूपण जिसको आप कहते हैं, ठीक है। यही आपसे पूछ सकता है कि ड्राफ्टिंग किसको, इसके अन्य का नाम है, या इसकी डेफिनेशन पूछ सकता है कि जो कार्यालय में पत्र आते हैं उसके आधार पर जो आप उत्तर देते हैं उसको क्या बोला जाता है, आलेखन या प्रारूपण बोला जाता है, ठीक है। और इसको क्या बोलता है, टिप्पणी का अंतिम सोपान, यानी टिप्पणी का जो अंतिम स्टेप है, टिप्पणी कंप्लीट होने के बाद जो अब उस पर भेजा जा रहा है रिप्लाई, उसी को क्या बोलते हैं, आलेखन या प्रारूपण, ठीक है। प्रारूपण जो आपके सिलेबस में दिए। अब देखिए, अब इसका भी देखो किस किस क्षेत्र में हम इसको, मतलब क्या क्या इसके क्षेत्र हो सकते हैं, किस किस जगह पे हम इसको क्या कर सकते हैं, आलेखन जारी करते हैं या प्रारूपण जारी कर सकते हैं। हो सकता है आपका इसमें क्षेत्र पूछ दे, ऐसे क्वेश्चन देगा कि प्रारूपण का क्षेत्र कौन सा है या किस क्षेत्र में आप प्रारूपण कर सकते हैं। देखिए अब देखिए, जैसे हम लोगों ने कल पढ़ा था सरकारी अर्ध सरकारी पत्र, इसका भी क्या है अपना एक आ, मतलब एक स्ट्रक्चर होगा, किस इस किस ढांचे में ढलेगा वो मैं आपको अभी बताता हूँ। पहले इसका हम क्या देख लेते हैं, क्षेत्र देख लेते हैं, आखिर किन किन क्षेत्रों में हम ये आलेखन जारी करेंगे, ठीक है। आप याद रखना टिप्पणी का अंतिम सोपान होता है।
टिप्पणी का अंतिम पॉइंट जो होता है आलेखन होता है। अब इसके क्या होते हैं, क्षेत्र, यानी किसके क्षेत्र में हम इसको दे सकते हैं, ठीक है। हम मेन मेन चीज़ें देखेंगे इसके क्षेत्र की, सारी चीज़ें नहीं देखेंगे। जैसे कोई पत्र होता है, सरकार की, सरकार के लिए कोई पत्र आता है तो उस पत्र का रिप्लाई हम किसके तहत दे सकते हैं, ये प्रारूपण के तहत, ठीक है। एक तो कोई सरकारी पत्र हो गया, इसके अलावा अनुस्मारक या स्मरण पत्र भी होते हैं। क्या होते हैं, स्मरण या अनुस्मारक। ये क्या होता है अभी बताता हूँ, ठीक है। अनुस्मारक, इस ये भी इसका क्षेत्र है, किसका, प्रारूपण का। अनुस्मारक का मतलब क्या होता है, देखिए अगर किसी एक मतलब उच्चाधिकारी ए है, उसने इस उच्चा एक दूसरे अधिकारी को या दू, किसी दूसरे कार्यालय में बी को अगर कोई पत्र भेजा है किसी कार्यवाही के संदर्भ में, और ए के द्वारा भेजे गए पत्र में जो बी को भेजा गया उस पर कोई अगर आंसर नहीं आ रखा है, रिप्लाई नहीं आया है, तो ए दोबारा भेजेगा एक पत्र, उसको रिमाइंड करवाएगा कि हमने आपसे पहले इतने इतने तारीख को इस पत्र संख्या से एक पत्रांक भेजा था जिसका आपका हमारा अभी तक उत्तर नहीं मिला है। वो उस टाइप की जो प्रोसेस होती है, यानी उसको रिमाइंड करवा रहे हो आप, अनुस्मारक जिसको बोलते हैं, ठीक है। रिमाइंड करवाना यानी स्मरण करवाना क्या कहलाता है, अनुस्मारक कहलाता है, ठीक है। उसको दोबारा उसको याद दिलाएंगे कि ऐसा हुआ। तीसरा क्या हो सकता है, अर्ध सरकारी पत्र, अर्ध सरकारी पत्र, ठीक है। ये भी किसका क्षेत्र हो सकता है, ड्राफ्टिंग का, यानी प्रारूपण का क्षेत्र। इसके अलावा कोई कार्यालय का आदेश है, कार्यालय आदेश हो गया, पृष्ठांकन है, ये सब चीज़ें आपको जाननी नहीं है, आपके सिलेबस में है ही नहीं, आपको तो एक नंबर का क्वेश्चन करना है, तीन चार टॉपिक दे रखे हैं, ठीक है। हम इसकी मेन मेन लिख देंगे। देखिए कोई पृष्ठांकन है, कोई कार्यालय का आदेश है, पृष्ठांकन, कार्यालय आदेश, अनुस्मारक, ये सब चीज़ें, ठीक है। इसके अलावा कोई अधिसूचना, नोटिफिकेशन अगर गवर्नमेंट जारी कर रही है, या इसके अलावा अधिसूचना भी लिख लीजिए, ठीक है, अधिसूचना, ये भी इसका क्या है, क्षेत्र है। और क्या हो सकता है, कोई द्रुत पत्र है, यानी द्रुत पत्र भी होते हैं, ये अलग अलग लेटर होता है शासकीय कार्य में, जब आप आएंगे समझ जाएंगे, यहाँ आपको जानने की जरूरत नहीं है। ये इसके क्या है, मेन मेन चीज़ें हैं जहाँ हम क्या कर सकते हैं, प्रारूपण, यानी बहुत से क्षेत्रों में आपको पता है लेटर आएगा, रिप्लाई देना है तो कोई ना कोई प्रारूपण करना पड़ेगा, उसका ड्राफ्टिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ड्राफ्टिंग की डेफिनेशन क्या है, टिप्पणी का अंतिम चरण क्या होता है, ड्राफ्टिंग होती है, वो जो हम रिप्लाई में भेजते हैं उसको क्या बोलते हैं, प्रारूपण या ड्राफ्टिंग बोलते हैं, ठीक है। अब जो क्वेश्चन आपका पूछ सकता है, हो सकता है इसके किससे पूछे, वो इसका जो ढांचा होता है कैसे ही बनता है, ठीक है, इसी को आपने ध्यान देना है, कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, जैसे हम लोग ने सरकारी पत्र देखा था उसी टाइप का है, ठीक है। सबसे पहले दाएं हाथ के साइड आप क्या दोगे, पत्रांक, क्या दोगे, पत्रांक, यानी कहाँ से ये पत्र जारी हो रहा है, मतलब क्या उसका नंबर है, ठीक है, सबसे पहले। फिर दूसरा हमने देखा था प्रेषक, प्रेषक मतलब जो जारी करने वाला है, इसमें भी क्या होगा, इस बाएं हाथ के साइड प्रेषक का नाम, पदनाम और स्थान, ठीक है, वो कहाँ से, जैसे नाम सचिव, मतलब नाम जो भी होगा उनका, सचिव उत्तराखंड शासन, उत्तर प्रदेश शासन, जो भी है, देहरादून वगैरह जहाँ से हो रहा है, ठीक है। उसके बाद प्रेषिती यानी जिसको हम भेज रहे हैं, ठीक है। उसके बाद क्या आएगा, सेवा में, सेवा में। इसमें थोड़ा सा आप ध्यान देंगे। ध्यान देने वाली बात यह है, जो कल था जिसमें हमने नाम, पदनाम और इसका स्थान बताया था, इसमें ऐसा नहीं होता। इसमें आप सिर्फ क्या बताओगे, नाम का उल्लेख नहीं करोगे। इसमें आप क्या करोगे, सीधे उसका पदनाम और इसका स्थान, यानी सेवा में जैसे इसने सचिव ने भेजा, यहाँ पे जिलाधिकारी ए को भेजा, और सचिव क्या था, जिलाधिकारी सेक्रेटरी, ये एस लिख देता हूँ मैं, ठीक है, जो भी है सेक्रेटरी है तो एस, जिलाधिकारी को डी डी लिख देता हूँ, ठीक है, डीएम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। तो क्या हुआ, उसने क्या किया, सेवा में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो भी है, नाम नहीं देना आपको, जिलाधिकारी ये जिलाधिकारी वो, और वो कहाँ उसका स्थान है, ठीक है, यानी सेवा में जिलाधिकारी जहाँ का भी होगा, रुद्रप्रयाग, टिहरी वगैरह जो भी होगा, उनको आप ये करेंगे। तो इसमें क्या है, उस जिलाधिकारी का नाम नहीं आएगा, सिर्फ जिलाधिकारी पद आएगा, ठीक। उसके बाद जब आप ये सब करते हैं, होता क्या है, एक एक रीति है, मतलब विभाग या अनुभाग का नाम भी दिया जा सकता है। ज़रूरी नहीं है कि कंपलसरी है विभाग या अनुभाग का नाम दिया जाए। अगर ये पूछता है कि जो आप प्रारूपण है उसमें विभाग या अनुभाग का नाम कहाँ दिया जाता है, जो सेवा में लिखा है इसके जस्ट नीचे विभाग या अनुभाग जो भी है, ठीक है, यहाँ पे क्या लिख दोगे, विभाग या अनुभाग का नाम लिख दोगे। अब ये जरूरी नहीं है कि लिखा जाए, ठीक है, अगर आपसे पूछता है तो आप यहाँ पे दोगे। उसके बाद इधर क्या होगा, उसी जगह पे स्थान और दिनांक, यानी देहरादून से हो रहा है 22 अगस्त को हो रहा है 22 अगस्त, 21 अगस्त को हो रहा है 21 अगस्त, ये तो रहेगा। उसके बाद वही तरीका महोदय, आप क्या करोगे, यहाँ तो विषय तो लिखना ही है, ठीक है, विषय अगर है तो लिख दोगे, नहीं है तो जैसा भी है, विषय कोई लिखता है कोई नहीं लिखता है, विषय विषय लिखने के बाद आप इसी सेवा के नीचे क्या लिखोगे, महोदय, यहाँ क्या आ जाएगा, महोदय आ जाएगा। महोदय लिखने का कॉमा, फिर ये मैटर जो भी है। अब क्या होता है, देखो प्रारूपण है तो उसमें टिप्पणी के बिंदुओं का उल्लेख किया जाएगा, क्योंकि आप टिप्पणी के आधार पे, टिप्पणी कौन करेगा, फाइनली किसका अप्रूव होगा, जो उच्चाधिकारी होगा, जिसके पास उसकी पावर होगी, उसके अप्रूवल से ही आप क्या करोगे, इस ड्राफ्टिंग को तैयार करोगे, ठीक है। क्योंकि कौन तैयार करेगा, सहायक करेगा, सहायक टिप्पणी को देखेगा, उसके आधार पर ड्राफ्ट बनाएगा और उच्चाधिकारी से साइन करवाएगा भेजने के लिए इस पत्र को। तो आप सब्जेक्ट महोदय के बाद जो भी मैटर है वो करोगे। जब ये पत्र खत्म हो जाता है, अंत में आपने क्या करना है, भवदी लिखना है, ठीक है, भवदी या भवदिया जो मतलब महिला है या जो भी है, ठीक है। भवदी लिखने के बाद हस्ताक्षर और उसका यहाँ आप हस्ताक्षर नाम को लिख सकते हैं ब्रैकेट में और उसका पदनाम, ये आप क्या करोगे, ड्राफ्टिंग में करोगे, यानी प्रारूपण में। तो भवदी, हस्ताक्षर, नाम ब्रैकेट में पदनाम, ये जो तरीका होता है ये किसका होता है आपका, प्रारूपण का, ठीक है। तो इसके अलावा संलग्नक अगर है, कुछ अगर भेज रखा है तो संलग्नक इस साइड पे आता है हमेशा, ठीक है, यानी आपके बाएं हाथ के साइड पे क्या आता है, संलग्नक आता है। प्रतिलिपि वगैरह अगर वो तो सब छोड़ दो, उसका कोई यूज नहीं है यहाँ पे। तो आपका ये किसका प्रारूप रहता है, प्रारूपण का प्रारूप रहता है, यानी जो ड्राफ्टिंग होती है, जो मसौदा होता है, उसका क्या होता है, मतलब आपका जो ये फॉर्मेट होता है उसी चीज़ का होता है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ आएगा। दूसरा इसके बाद देखो एक और चीज़ उसने क्या दे रखी है, सिलेबस में दे रखी है।
रखा है आपके सिलेबस में, वो क्या दे रखा है, विज्ञप्ति, ठीक है। जो आप ये इससे पहले हमने पढ़ा प्रारूपण, अब अगला क्या दे रखा है उसने, विज्ञप्ति। विज्ञप्ति कभी-कभी अधिसूचना भी कहलाती है, ठीक, अधिसूचना यानी इसको नोटिफिकेशन भी कहते हैं। अब देखिए सबसे पहले ये पता कर लें कि ये होती क्या है, ठीक, उसके बाद हम अलग-अलग चीज़ें देखेंगे। पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये होती क्या है। देखिए अब कभी-कभी क्या करती है सरकारें, क्या करती है, जैसे कोई नियुक्ति है, किसी की नियुक्ति के संबंध में है, या प्रतिनियुक्ति है, डेपुटेशन में भेजते हैं ना एक जगह से दूसरी जगह अटैच करके, या किसी की पुनर्नियुक्ति है, कोई सरकार का आदेश है, कोई सरकार प्रशिक्षण का कार्य करवाना चाहती है, या किसी निधन, किसी के निधन की सूचना है, इस टाइप की जो भी सरकारी सूचनाएं होती हैं उसको क्या कहा जाता है, विज्ञप्ति कहा जाता है, ठीक है। तो आप सिंपल सा समझिए, विज्ञप्ति का ये मतलब है सरकार के द्वारा जो सूचनाएं जारी की जाती है अलग-अलग मुद्दों पे, और अलग-अलग मुद्दे क्या हो सकते हैं, नियुक्तियां, प्रतिनियुक्तियां या पुनर्नियुक्तियां, कोई आदेश हो गया, या किसी कहीं प्रशिक्षण का कार्य करवाना है, इस टाइप के मुद्दों की जो भी सरकारी सूचना होती है वो क्या कहलाती है, विज्ञप्ति कहलाती है, ठीक है। अब ये देखिए जो विज्ञप्ति होती है वो अलग-अलग प्रकार की हो सकती है। जैसे आपसे विज्ञप्तियों का प्रकार पूछ सकता है, निम्नलिखित में से कौन सी विज्ञप्ति का प्रकार है या नहीं है, ठीक है। इसके अंदर हम ये देख लेते हैं कि विज्ञप्तियों का कौन-कौन सा प्रकार होता है। एक को बोलते हैं सांविधिक, सांविधिक यानी जो सरकार का होता है, जो कानून के तहत, ठीक है, सांविधिक बोला जाता है। वो पढ़ना नहीं है उसके अंदर, हम दो ही चीज़ पढ़ेंगे। एक प्रेस नोट बता दूंगा मैं आपको क्या होता है, एक प्रेस विज्ञप्ति क्या होती है वो देख लेंगे, वही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है आपके एग्जाम के लिए। बाकी एक जैसे सांविधिक होती है, एक प्रशासकीय होती है, लिख लेना इसको, ठीक है, क्या पता पूछ दे, वैसे पूछेगा तो नहीं। सांविधिक, प्रशासकीय, इसके अलावा एक सूचना होती है, ये भी किसके अंदर आती है, जैसे सरकार क्या करती है, सूचनाएं जारी कर देती है। देखा होगा आपने सरकारी कार्यालय में सूचना पट लगा होता है बाहर, वो किसी मुद्दे को लेके अलग-अलग कार्यालयों के किसी भी संबंध में सूचना जारी कर सकती है। इसके अलावा प्रेस विज्ञप्ति और प्रेस नोट, ठीक है, ये क्या हो सकता है, प्रेस विज्ञप्ति, इसके अलावा एक क्या हो सकता है, प्रेस नोट, ठीक है, और अधिसूचना। ये सब टाइप की क्या होती है, ये विज्ञप्तियों का एक प्रकार है। तो मेनली आपको ये जानना है कि विज्ञप्ति होती क्या है, ठीक है। तो मैंने क्या कहा, एक प्रकार की सरकारी सूचना होती है, ठीक है, इंफॉर्मेशन है सरकार की ओर से, ठीक। अब ये इंफॉर्मेशन है तो कहाँ प्रकाशित होगी, ध्यान रखना, जो सरकार की सूचना होगी, जो इन्फॉर्मेशन होगा, ठीक है, वो सामान्यतः समाचार पत्रों में प्रकाशित नहीं होती। अब बताओ किसी की नियुक्ति को लेकर है, उसको क्या समाचार पत्रों में प्रकाशित करेंगे, या किसी को डेपुटेशन में एक जगह से दूसरे जगह भेजते हैं, तो समाचार पत्रों में क्या प्रकाशित होगी, जो विज्ञप्ति प्रेस विज्ञप्ति के लिए होगी या जो प्रेस नोट होगा वो समाचार पत्रों में आता है। बाकी सामान्यतः समाचार पत्रों में विज्ञप्तियाँ नहीं आती हैं ऐसे, ठीक है। अब आपको क्या ध्यान रखना है, ये मैं कह रहा हूँ कि सरकार के गजट में प्रकाशित होती है। गजट क्या होता है, सरकार का राजपत्र होता है, ठीक है। अब जब शासकीय कार्यों में आएंगे तब पता चलेगा, सरकार के गजट में प्रकाशित होता है।
और दूसरी चीज़ मैं इसका इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ, इसमें कभी भी ये माना जाता है कि राष्ट्रपति यानी केंद्र सरकार के स्तर पे और राज्य सरकार के स्तर पर राज्यपाल द्वारा जारी की गई माना जाता है, ठीक है। भले ही उनका नाम नहीं होगा, लेकिन जो शासकीय कार्य होते हैं वो राष्ट्रपति और राज्यपाल के नाम पे माने जाते हैं, ठीक है। जब राष्ट्रपति और राज्यपाल के नाम पे माने गए हैं, इसी वजह से इसमें याद रखना प्रेषक का नाम उल्लेख नहीं होगा, यानी प्रेषक जैसी कोई चीज़ नहीं होती, यानी जो जारी करने वाला, जो भेजने वाला, उसका नाम कहीं भी आपको उल्लेख नहीं मिलेगा, ठीक है। कौन? सरकारी सूचनाओं में, यानी सरकार की विज्ञप्ति है, प्रेषक का नाम उल्लेख नहीं होगा क्योंकि वो राष्ट्रपति और राज्यपाल के नाम से जारी की गई हुई मानी जाती हैं। तो बता दिया मैंने आपको, गैजेट में प्रकाशित होता है, प्रेषक का नाम उल्लेखित नहीं होता है, ठीक। अब इसका भी क्या होगा, अपना एक फॉर्मेट होगा, किस प्रकार से इसको हम बताएंगे, ठीक है। अब समाचार पत्रों में प्रकाशित नहीं होना, प्रेषक का नाम उल्लेख नहीं। एक चीज़ इंपॉर्टेंट और आपको बता देता हूँ, जैसे आप अभी तक के पत्रों में पढ़ लेते हैं महोदय ये वो वगैरह, वो संबोधन बोलते हैं, इसमें भी संबोधन नहीं होता, यानी संबोधन जैसी चीज़ इसमें भी नहीं होगी, ठीक है। कभी नहीं देखा होगा आपने विज्ञप्ति में महोदय ये वो वगैरह, ठीक। तो अगर आपसे पूछते हैं विज्ञप्ति की निम्नलिखित में से क्या-क्या विशेषताएं हैं, आप बताओगे संबोधन नहीं होता उसमें, गैजेट में प्रकाशित होती है, प्रेषक का नाम उल्लेखित नहीं होता है। इसके अलावा एक और पॉइंट है, ये भी अन्य पुरुष शैली में लिखी जाती हैं, ठीक है, अन्य पुरुष शैली में। देखिए अन्य पुरुष का मतलब थर्ड पर्सन, ठीक है, यानी आप और हमारे बीच बात ना होगी, तीसरी थर्ड पुरुष की बात होगी, उसको अन्य पुरुष। ये मैं आपको सर्वनाम वाला जब पढ़ाऊंगा उस टाइम मैं आपको अन्य पुरुष समझाऊंगा। जब मैंने कल आपको जो टॉपिक पढ़ाया था सरकारी अर्ध सरकारी, हो सकता है वहाँ पे कुछ सर्वनाम बोलने में कुछ आगे पीछे हो गया होगा, लेकिन वो जो मैंने उत्तम पुरुष अन्य पुरुष और जो ये सब चीज़ें बता रखी हैं, वो जो आप विशेषताएं पढ़ ली थे वो सही है, ठीक है। हो सकता है मैंने किसी चीज़ को ये भी कहते हैं कह दिया होगा, वो उसके लिए मैं सॉरी कहता हूँ, वो मैं आपको बाद में समझा दूंगा। बाकी वो सब चीज़ें सही है, ठीक है। आपको ये नहीं देखना कि विशेषताओं में कोई इसने गलत वर्ड लिखा रखा है, क्या कर रखा है, ठीक, बोलने में हो जाता वो। तो ये भी किस में लिखा जाता है, अन्य पुरुष में लिखा जाता है। तो आप क्या है, संबोधन का उल्लेख नहीं होगा, अन्य पुरुष में लिखा जाएगा, गैजेट में प्रकाशित होगा, प्रेषक का नाम उल्लेख नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि राष्ट्रपति और राज्यपाल के उससे जारी किए गए माने जाते हैं। इसका क्या फॉर्मेट होता है वो भी देख लेते हैं, ठीक है। फॉर्मेट देखना आप, जैसे हम अभी तक देख रहे थे उस इसका भी एक अपना क्या होगा, फॉर्मेट होगा। फॉर्मेट कैसे बनाना है देखिए, सबसे पहले ऊपर में सामान्यतः यही चलता है। देखिए होता तो क्या क्या है, कभी कभी यहाँ भी पत्रांक दे दिया जाता है, वो कोई गलत नहीं है, ठीक है। अब इससे मेरे को लगता नहीं कि आपसे इस विज्ञप्ति से पूछेगा पत्रांक कहाँ दिया जाता है क्या, क्योंकि पत्रांक कहीं होता है, कहीं पत्रांक होता ही नहीं है, ठीक। तो क्यों पूछेगा वो पत्रांक? यहाँ देख के कभी कभी क्या होता है, यहाँ पे स्थान दे देगा वो दिनांक वगैरह, यानी उत्तराखंड उत्तराखंड सरकार क्या मंत्रालय है, जैसे उत्तराखंड का सपोज गृह मंत्रालय कर रहा है, उत्तराखंड की ओर से गृह विभाग कर रहा है, तो गृह विभाग का नाम आएगा, उत्तराखंड शासन आ जाएगा, उत्तराखंड सरकार डेट आ जाएगी, ऐसा भी होता है। लेकिन सामान्यतः हम देखते हैं जो सरकार की विज्ञप्तियाँ जारी होती है उसका फॉर्मेट क्या होता है, ठीक है। इससे फॉर्मेट से मुझे नहीं लगता पूछेगा करके, फिर भी आप लोग ध्यान रखना, यहाँ भी लिखा होगा तो भी सही है, पत्रांक यहाँ भी, पत्रांक यहाँ लिखा होगा तो भी सही है, और पत्रांक यहाँ सेंटर में लिखा होगा तो भी सही है, ठीक। जो चलता है नॉर्मली उसमें क्या होता है देखो, सबसे ऊपर आपको सरकार के मंत्रालय का नाम देखने को मिलेगा, ठीक है। चाहे वो सपोज हम भारत सरकार का लेते हैं तो सबसे ऊपर क्या मिलता है उसमें, गृह मंत्रालय। सपोज गृह मंत्रालय की ओर से जारी हो रहा है तो गृह मंत्रालय किसका, भारत सरकार का, ठीक है, सबसे ऊपर। अब मंत्रालय है, मंत्रालय के अंदर कोई विभाग तो होंगे, मंत्रालय होते हैं, मंत्रालय के आगे अंदर विभाग होते हैं। सपोज गृह विभाग है या राजभाषा विभाग है, जो भी है, ठीक है, उसके नीचे आएगा क्या, विभाग का नाम, जिस विभाग से होगा। अब विभाग का ये इसका कहाँ आ रहा है, सेंटर पे आ रहा है, ठीक है, बीच में। विभाग के बाद क्या आता है, उसके नीचे जो उस पर उसकी संख्या होगी, यहाँ पे क्या लिखोगे आप, संख्या को वर्णित करोगे। संख्या वर्णित करने के बाद नीचे कौन से स्थान से, अब देखो भारत सरकार का मंत्रालय दिल्ली में है तो नई दिल्ली, और किस डेट को हो रहा है, स्थान के बाद कॉमा करके दिनांक, ठीक है। ये सामान्यतः भारत सरकार जो है फॉर्मेट अपनाती है। जो फॉर्मेट मैं बता रहा हूँ वो भी सही है, वो भी गलत नहीं है। पत्रांक कभी यहाँ दे देगा और यहाँ स्थान वगैरह इधर दे देगा, नीचे यहाँ पे सब्जेक्ट दे देगा, जैसे किसी की नियुक्ति को लेकर है, किसी की सेवानिवृत्ति को लेकर है, वो विभागीय होते हैं, ठीक है। फॉर्मेट को ज़्यादा वो मत करना इस टाइप से। अब क्या होगा, यहाँ पे अधिसूचना लिखा होगा जिस संबंध में है, यानी जिस संबंध में वो विज्ञप्ति जारी कर रहे हैं, ठीक है, अधिसूचना। अधिसूचना लिखने के बाद यहाँ से सीधे मैटर होगा, कोई प्रेषक का नाम नहीं, कोई महोदय सहोदय नहीं, यहाँ से सीधे क्या होगा, मैटर होगा, ठीक है, जो भी मुद्दा है इसमें पूरा मैटर लिखने के बाद अंत में आपको याद रखना है जो ये विज्ञप्तियाँ होती हैं इसमें क्या हो, उसके हस्ताक्षर होंगे और उसका पद का नाम वर्णित होगा। यहाँ क्या होगा, हस्ताक्षर, जो भी अ बॉस हो उसका पद नाम, ठीक है। जैसे मैं हस्ताक्षर नाम भी हो सकता है, जैसे नाम होगा रामकिशन वर्मा उप सचिव लिख दिया, रामशरण शर्मा सचिव लिख दिया, जो भी है इस टाइप से होने के बाद इसको ख़त्म कर दिया जाएगा, ठीक है। और अखबारों में छपने वाली को क्या बोलते हैं, प्रेस विज्ञप्ति और प्रेस नोट, ठीक है। मैं अगला क्या पढ़ाऊंगा आपको, प्रेस विज्ञप्ति, प्रेस नोट। वहाँ अब लास्ट क्या है, अब जैसे सरकार को मैं ये बताऊंगा प्रेस विज्ञप्ति और प्रेस नोट क्या होता है, ठीक है, इसको ध्यान से देखना, क्या पता यहाँ से क्वेश्चन आपका आ सकता है। प्रेस विज्ञप्ति और प्रेस नोट ये क्या होते हैं, ये चीज़ें ये बताऊंगा मैं आपको। देखो अब पहले सबसे पहले इसको सुने रहना, ठीक है, जो आप सुनोगे ना उसी से आपसे डेफिनेशन से वगैरह क्वेश्चन उठा सकता है, क्योंकि एक नंबर के क्वेश्चन के लिए कोई ऐसा आपको लिखना, लिखने को बोलना है नहीं उसने, आप सुने रहोगे जो मैं बता रहा हूँ उसी में से चार ऑप्शन में आपको टिक मारना है। देखिए होता क्या है, जो सरकारें होती हैं, जो सरकार होती है उसको समय समय पे बहुत से जो साम-, सामयिक मुद्दे होते हैं या जो बहुत से महत्वपूर्ण मुद्दे होते हैं जिससे जनसाधारण को अवगत कराना होता है, ठीक है, तो वो क्या करते हैं सरकारें सामयिक महत्व के या महत्वपूर्ण मुद्दों को जन सर्वसाधारण को सूचित करने के लिए अखबारों के माध्यम से क्या करते हैं, उसको प्रसारित करते हैं, ठीक है, अखबार वगैरह के माध्यम से उसको प्रसारित करते हैं, जिसको क्या बोलते हैं, प्रेस विज्ञप्ति या प्रेस नोट बोलते हैं, ठीक। अब प्रेस विज्ञप्ति और प्रेस नोट में डिफरेंस क्या है, देखो जो प्रेस विज्ञप्ति होती है ये क्या होती है, सामान्यतः सरकार के बड़े कार्यालयों से जारी होते हैं, जो सरकार का मुख्यालय होता है, जैसे सरकार के, जैसे आप उत्तराखंड राज्य की बात करें, जैसे यहाँ पे सचिवालय स्तर होगा, सचिवालय के स्तर जो अनुभाग वगैरह होंगे, यहाँ से अगर कोई सूचनाएं वगैरह प्रसारित करने को निकलती हैं तो उसको बोलते हैं प्रेस विज्ञप्ति। यानी आप ये सीधे सीधे कहोगे सरकार के बड़े कार्यालयों से, महत्वपूर्ण स्थानों से, जो बड़े संस्थान होते हैं वहाँ से क्या निकलती हैं, प्रेस विज्ञप्तियाँ। और प्रेस नोट कहाँ से निकलते हैं, प्रेस नोट निकलते हैं अधीनस्थ कार्यालयों से या जो क्षेत्रीय कार्यालय होते हैं। जैसे अधीनस्थ कार्यालय का मतलब अब उत्तराखंड राज्य का आप कंपेयर करेंगे, यहाँ पे जो सचिवालय का स्तर होता है वो सबसे बड़ा स्तर होता है, तो वहां से जो निकलेगा उसको बोलेंगे प्रेस विज्ञप्ति, जो साधारण, जो सर्वसाधारण को सूचित करने के लिए निकलेगा। प्रेस नोट कहाँ से, यहाँ पे दो मंडल हैं, कुमाऊं मंडल है, गढ़वाल मंडल। कुमाऊं मंडल से अगर कुछ निकलता है प्रेस नोट, क्योंकि वो सचिवालय के अधीन है, और या गढ़वाल मंडल से जो निकलता है वो प्रेस नोट। हो सकता है किसी जिला अधिकारी के कार्यालय से निकल जाए वो प्रेस नोट, ठीक है। यानी जो अधीनस्थ कार्यालयों से अधिकारियों के वहां से निकलते हैं उसको बोलते हैं प्रेस नोट, और प्रेस विज्ञप्ति बोलते हैं जो शासन के स्तर से निकलते हैं, सचिवालय स्तर पे, सरकार के ऊपर के स्तर से निकलते हैं, उसको बोलते हैं प्रेस विज्ञप्ति। ये तो इसकी क्या होगी, डेफिनेशन होगी, ठीक है। अब इसमें भी कोई ना कोई चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट होंगी, क्या है, कैसे है, कैसे बनता है, वो आपको मैं बताता हूँ, ठीक है। इसमें भी याद रखना हमेशा जो संबोधन वगैरह है, जो अधोलेख वगैरह है, वो अनुपस्थित रहते हैं, जैसे महोदय वगैरह ये सब कह रहे हैं, ये इसमें भी नहीं रहता है, ठीक है। आप याद रखना संबोधन की भी इनमें कोई ज़रूरत नहीं होती है, संबोधन इसमें नहीं पाया जाएगा, ठीक। इसके अलावा क्या होगा, जो अंत में जब आप लिखोगे, फॉर्मेट में बता रहा हूँ, अंत में क्या होगा, जो अधिकारी है जो जारी करने वाला होगा उसका हस्ताक्षर और उसका पदनाम होगा, ठीक है। जैसे कंप्लीट हो गया, यहाँ उसका हस्ताक्षर, यहाँ उसका पदनाम, जैसे हस्ताक्षर जो भी है, बॉस ऑफ पदनाम, उप सचिव, सचिव, जिलाधिकारी जो भी है जहाँ का होगा, और उसका जो स्थान है, इतनी चीज़ें हम लिख देंगे, ठीक है। अब बाद में स्थान नहीं भी लिखा होगा, स्थान ऊपर लिखा होगा, आप मेनली ये समझ लीजिए हस्ताक्षर और पदनाम उसका वहाँ होगा। इसकी सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, इसमें तिथि का उल्लेख अवश्य होना चाहिए, ठीक है। तिथि ही इसकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, और वो सामान्यतः तिथि यहाँ भी दी हो सकती है, जो लास्ट में हस्ताक्षर कर रखा है इसी के बाएं साइड यहाँ तिथि भी लिखी हो सकती है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और यहाँ नहीं लिखी होगी तो तिथि ऊपर होगी। तिथि का उल्लेख इसमें होना बहुत जरूरी है, तभी तो पता चलेगा कि विज्ञप्ति कब जारी हो रखी है, ठीक है, यानी प्रेस विज्ञप्ति या प्रेस नोट, ठीक। तो आपको प्रेस विज्ञप्ति और प्रेस नोट समझ आ गया होगा। अब इसका क्या देखते हैं, फॉर्मेट देखते हैं, इसमें होता क्या है, कैसे आखिर प्रेस विज्ञप्ति या प्रेस नोट जारी होता है। पहले देख लेते हैं प्रेस विज्ञप्ति का। देखिए प्रेस विज्ञप्ति सबसे ऊपर सेंटर में, सामान्यतः आप देखा होगा अखबारों में जो विज्ञप्तियां आती हैं, आप खुद नोट करना हो कहाँ लिखी होती है, सेंटर पे लिखी होती है, ये नहीं कि इधर लिखो इधर लिखो। नॉर्मली जो विभाग का नाम है, मंत्रालय का, सरकार का नाम होता है, वो ऊपर में। अब यहाँ वो कर लेते हैं उत्तराखंड सरकार, ठीक है। ये क्या हो गया, उत्तराखंड सरकार। उत्तराखंड सरकार के अंदर जिस विभाग का होगा वो लिख देते हैं सब, रेशम विभाग या जो भी मंत्रालय होंगे, अलग अलग मंत्रालय, यहाँ पे ग्राम्य विकास वगैरह जो भी है, ठीक है। यहाँ क्या होगा, उसके मंत्रालय का नाम, या मतलब मंत्रालय नहीं होगा, जो विभाग का रेशम विभाग वगैरह जो भी यहाँ उसका रहेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सीधे सीधे जो जहाँ से वो जारी हो रहा है, जिस जगह से वो जारी हो रहा है और जो डेट है, ठीक है, तो सामान्यतः वो जगह यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है, स्थान यानी देहरादून है तो देहरादून, यानी आप कहाँ लिखोगे दाएं हाथ के साइड और उसके नीचे दिनांक, स्थान लिख दिया, दिनांक। अब जो विज्ञप्ति है उसका सारा मैटर यानी सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है वगैरह, इस टाइप से सरकार ने क्या कर दी, प्रेस विज्ञप्ति निकाल दी। और प्रेस विज्ञप्ति निकालने का जिसने कर रखा है उसके हस्ताक्षर और उसका पदनाम यहाँ हम क्या कर देंगे, लिख देंगे। ये क्या होता है हमेशा प्रेस विज्ञप्ति। और याद रखना एक चीज़, प्रेस विज्ञप्ति को न्यूज़पेपर जो होते हैं ज्यों का त्यों छापते हैं, अक्षरतः, अक्षरतः मतलब जो उसकी शैली होगी, जो भाषा होगी, जैसा सरकार ने दे दिया प्रेस विज्ञप्ति को वैसे ही छापा जाएगा, क्योंकि ये शासन के बड़े स्तर से जारी हो रही है, मंत्रालयों से जारी हो रही है, सरकार के उच्च लेवल से जारी होती है, इसलिए जो अखबार वाले हैं, न्यूज़पेपर वाले हैं, इसमें छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है, वो प्रेस विज्ञप्ति। दूसरी चीज़ प्रेस नोट। प्रेस नोट क्या होता है मैंने बताया, वो सरकार के अधीनस्थ कार्यालयों से जारी होती है, ठीक है, अधीनस्थ कार्यालय यानी जिलाधिकारी कार्यालय हो गया, मंडल के लेवल पे वो जारी होगा। इसका भी अपना एक फॉर्मेट होगा, हम इसके फॉर्मेट को देख लेते हैं। देखो सपोज जिलाधिकारी टिहरी जारी कर रहे हैं, ठीक है, कार्यालय डीएम यानी जिलाधिकारी टिहरी लिख दिया मैंने, ठीक है, यानी किसके कार्यालय से जारी हो रहा है ये आपको पता चल गया। संख्या होगी तो ठीक है, वैसे होती है संख्या, नहीं होगी तो भी ठीक है। यहाँ आप संख्या दे दो, यहाँ दिनांक दे दो। अब स्थान तो हमें मिल ही गया, टिहरी से हो रहा है, ये हो रहा है, ये सामान्यतः इसके फॉर्मेट रहते हैं। उसके बाद वही सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है। सपोज अगर धारा एक सौ चौवालीस लगी है, दिनांक इतने को इतने बजे से इतने तक धारा एक सौ चौवालीस लगी है, कोई इसका उल्लंघन करता हुआ पाएगा तो दंड प्रक्रिया संहिता इसके तहत उसको क्या किया जाएगा, दंड दिया जाएगा, अपराध माना जाएगा, ठीक है, जो भी है विज्ञप्ति जारी कर दी। जब विज्ञप्ति जारी करता है अंत में उसके भी क्या होंगे, हस्ताक्षर होंगे, हस्ताक्षर जिलाधिकारी इतना, ठीक है। ये क्या होता है, प्रेस नोट होता है। और प्रेस नोट याद रखना, इसमें जो समाचार पत्र है वो थोड़ा इसके भाव को बिना बदले शब्दों में इधर उधर कर सकता है, लेकिन भाव नहीं बदलना चाहिए, मेन उसका मकसद नहीं बदलना चाहिए, क्योंकि प्रेस नोट में वो कर सकता है, ठीक है, बता दिया जाएगा उसको ऐसे ऐसे छापो, लेकिन भाव नहीं बदलना चाहिए। ये क्या हो गया आपका प्रेस नोट। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये सेशन समझ आया होगा। कोशिश करना एक बार इनको अपने स्तर से भी देखने की, आपका कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा। एक नंबर का आना है, आपने सुना होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए हाँ हाँ ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं करके, ठीक है। हर किसी का मैंने आपको मॉडल बता दिया। आप लोग बताना हिंदी का सेशन कैसा लगा, आप मुझे कमेंट करके बताना, फिर बाद में मैं आगे को हिंदी का सेशन लेकर आऊँगा। अगली जो मेरी क्लासें रहेंगी वो उत्तराखंड के चंद राजवंश को कंप्लीट करने को आएंगे, ठीक है। Thank you.